तो दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज का पूरा सेशन में मैं आपको डिफरेंशियल इक्वेशन पे बेस्ड जो प्रॉब्लम हो गए टू मार्क्स वाले स्पेशली, जो कि CBSE की बोर्ड एग्जाम 2022 में आ सकते हैं, वो सभी टाइप के जो क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको इस सिंगल वीडियो में प्रोवाइड कर रहा हूं। और गारंटी के साथ बोलता हूं कि यहां से कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला। वीडियो देख लिया और इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर लिए थोड़े और, तो डिफरेंशियल इक्वेशन पर बेस्ड इस सेक्शन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और सारे के सारे नंबर आप गेन कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का सेशन। अब CBSE के पेपर में दो मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है वो छह आएंगे, मतलब जो टोटल मार्क्स होंगे वो कितने हो जाएंगे, बारह मार्क्स। तो चालीस में से बारह आप बड़ी आसानी से ला सकते हैं। छोटे होते हैं क्वेश्चन जल्दी हो जाएंगे, इजी क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं कि थोड़ा टफ क्वेश्चन आएंगे, इजी क्वेश्चन आएंगे। और स्टार्ट करने से पहले डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चन हम करेंगे तो आ, मैं आपको बता दूं कि डिग्री और ये ऑर्डर वाले जो क्वेश्चन है इनके जो चांसेस है वो कम है टू मार्क्स में आने के, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सिंपल होते हैं। सिंपल इस वजह से कि आप देखते से ही आंसर बता सकते हैं कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या है, डिग्री क्या है, पर फिर भी हम रिस्क नहीं लेते, डिग्री और ऑर्डर पे बेस्ड भी थोड़ा सा टफ प्रॉब्लम हम देख लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, कुछ प्रॉब्लम डिग्री और ऑर्डर के लेंगे, उसके बाद हम आगे अप्रोच करेंगे। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है, हमें बताना है कि ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इसकी डिग्री क्या है, ऑर्डर क्या है, ये linear differential linear differential equation है या नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। ये हमें तीन चीजें इसमें निकालनी है। अब ऑर्डर तो बड़ी आसानी से हम देख के बता सकते हैं कि जो हाईएस्ट डेरिवेटिव होगा वो डिफरेंशियल इक्वेशन का क्या होगा, ऑर्डर होगा। तो हाईएस्ट डेरिवेटिव हमें यही दिख रहा है d two y by d x square, तो ऑर्डर हो गया टू। डिग्री निकालनी, डिग्री क्या होती है, जो हाईएस्ट डेरिवेटिव है उसकी जो पावर है, और वो जो पावर है ना वो होल नंबर के फॉर्म में होनी चाहिए, कोई रेडिकल पावर नहीं चलेगी, नेचुरल नंबर के फॉर्म में पावर चाहिए अपने को। होल नंबर लेंगे तो वो तो जीरो भी इंक्लूड होता है, तो हम नेचुरल नंबर के टर्म्स में क्या लेंगे, पावर लेंगे। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें हम तो one plus d y by d x इसका होल स्क्वायर और इसकी पावर थ्री बाई टू, जो थ्री बाई टू जो पावर है ना वो केवल न्यूमरेटर में है, equals to k into d square y by d x square.
डिग्री निकालते टाइम जो भी हाईएस्ट डेरिवेटिव है उसकी जो पावर है वो नेचुरल नंबर के टर्म्स में होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए, और जो इक्वेशन है उसमें कोई भी रेडिकल्स नहीं होना चाहिए, पॉलिनोमियल फॉर्म में इक्वेशन होनी चाहिए। ये दो कंडीशन है। तो यहाँ पर ये थ्री की पावर वन बाई टू है ना, इस वन बाई टू को यहाँ लेफ्ट हैंड साइड से मैं राइट हैंड साइड पे ले आऊं तो हमें ये मिलेगा इसका क्यूब और इधर हो जाएगा k square into d two y by d x square, इसकी पावर टू। जो वन बाई टू था लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड पे भेजा तो यहाँ के स्क्वायर हो गया, यहाँ पर d two y by d x square हो गया। अब जो हाईएस्ट डेरिवेटिव है उसकी जो पावर है वो क्या कहलाएगी, डिग्री। तो डिग्री हो गई इसकी टू के बराबर, ऑर्डर भी किसके बराबर है, टू के। अब नेक्स्ट ये है कि ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है या non linear differential, non linear differential equation है। अब कभी भी जो डिफरेंशियल इक्वेशन है उसमें कोई सा भी डेरिवेटिव उसकी पावर जो है या अपन कोई से भी डेरिवेटिव की डिग्री बोले वो वन से ज्यादा है तो वो नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगी। जैसे यहाँ पर ये सेकंड जो डेरिवेटिव है इसकी पावर टू है तो एक इस वजह से नॉन लीनियर हो गई, और यहाँ पर देखिए d y by d x इसकी भी पावर टू है तो इस वजह से भी ये नॉन लीनियर हो जाएगी। कोई सा भी डेरिवेटिव उसकी पावर, कोई से भी डेरिवेटिव की डिग्री वन से ज्यादा है तो वो क्या हो जाएगी, नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो ये हो गया नॉन लीनियर। इस टाइप के प्रॉब्लम हम सोच सकते हैं कि एग्जाम में दो नंबर के मार्क्स में आ सकते हैं डिग्री ऑर्डर पे बेस्ड। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये, इसमें भी हमें डिग्री ऑर्डर और ये बताना है ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है या नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। अभी देखिए यहाँ पर डेरिवेटिव भी है और यहाँ पर इंटीग्रेशन भी है, तो हमें क्या करना है, ये फोर है, इस इक्वेशन को पूरा हमें डेरिवेटिव के टर्म्स पे लिखना है। तो दोनों ही साइड डिफरेंशिएट करके हम इसे डेरिवेटिव के टर्म्स में लाएंगे। तो y को डिफरेंशिएट करेंगे तो मिलेगा dy by D x, और dy by D x को डिफरेंशिएट करेंगे तो d two y by d x square मिलेगा। और ये इंटीग्रेशन में जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमें सिंपली क्या मिलेगा, y, y by four. ठीक है, तो अब ये डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई है। क्लियरली देख सकते हैं कि इसका जो ऑर्डर है वो है टू, जो डिग्री है हाईएस्ट डेरिवेटिव जो है उसकी पावर क्या है वन, तो डिग्री हो गई वन। अब क्योंकि यहाँ पर कोई से भी डेरिवेटिव की जो डिग्री है वो वन से ज्यादा नहीं है, तो ये कौन सी डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगी, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये नेक्स्ट प्रॉब्लम है, इसका भी ऑर्डर डिग्री और ये बताना है लीनियर है या non linear. Linear non linear तो आप आसानी से बता सकते हैं, ये नॉन लीनियर है देखकर ही।
ऑर्डर क्या हो गया, जो हाईएस्ट डेरिवेटिव देख लें तो d two y by d x square ये हाईएस्ट डेरिवेटिव है, तो ऑर्डर हो गया टू। डिग्री की बात करें, अब यहाँ पर डिग्री का इंपॉर्टेंस है ये, क्योंकि ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन इसमें ये जो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है वो साइन के अंदर आ रहा है, तो हम इस डिफरेंशियल इक्वेशन को पॉलिनोमियल फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। पॉलिनोमियल फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं तो इसकी जो डिग्री है वो क्या हो जाएगी, अनडिफाइंड। इस चीज का ध्यान देना है। तो ये मैक्सिमम टफ क्वेश्चन हो गए डिग्री ऑर्डर पे बेस्ड डिफरेंशियल इक्वेशन के। नेक्स्ट सेक्शन पे आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट ये प्रॉब्लम है जिसमें हमें डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करनी है इस फंक्शन की, और ये गिवन है कि ए बी क्या है, पैरामीटर। अब जितने पैरामीटर होंगे किसी भी डिफरें-, किसी भी फंक्शन में, उतने टाइम्स उस, अ, फंक्शन को डिफरेंशिएट कर कर आपको जो पैरामीटर्स है उसको क्या करना है, एलिमिनेट और डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करना है। तो यहाँ पर दो पैरामीटर्स है, तो दो बार हमें क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, ताकि हम पैरामीटर्स को एलिमिनेट करके डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म कर सकें। तो फंक्शन लिख लेते हैं हम, ए का अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमें मिलेगा। अब पहली बार जब हम इसे डिफरेंशिएट करें तो हमें मिलेगा two y y dash, y dash मतलब d y by d x, a b square ये कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा, तो हमें मिलेगा माइनस टू ए एक्स, है ना। दोनों ही साइड एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा, ये टू और ये टू क्या हो गया, कैंसिल हो गया। दो पैरामीटर से तो दो बार डिफरेंशियल, डिफरेंशिएशन करना है, तो एक और बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो यहां पर हमें प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा और x को इधर डिफरेंशिएट करेंगे। यहां पर प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो y एज इट इज और differentiation of y dash plus y dash as it is differentiation of y, y dash मतलब dy by d x ही है, तो यहां हमें मिलेगा y into d two y by d x square और यहाँ y dash into y dash, तो इसे, अ, y dash into y dash में लिख देता हूँ, थोड़ा मेरे को लग रहा है कि कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, तो क्या करें, dy by d x के टर्म्स में ही चलने देते हैं। तो two y d y by d x equals to minus two a x, ये हमें मिला था, टू और टू कैंसिल हो गया। प्रोडक्ट रूल लगाएंगे वापस जब हम y into d y by d x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तब। प्रोडक्ट रूल लगाया तो y into d two y by d x square plus क्या मिलेगा यहाँ पर d y by d x का होल स्क्वायर इक्वल्स टू, अम, ये टू तो कैंसिल हो गया था, ये हटाएं, माइनस ए।
अब डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करने के लिए हमें ए और बी को एलिमिनेट करना है। तो ये इक्वेशन, ये इक्वेशन और जो क्वेश्चन है इन तीनों को यूज करके आप एलिमिनेट कर सकते हैं, पर यहाँ पर माइनस ए की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट कर दें तो डायरेक्टली एलिमिनेट हो जाएगा। माइनस ए की वैल्यू यहाँ पर हम पुट करेंगे तो हमें मिलेगा x into y d two y by d x square plus d y by d x का whole square equals to y into d y by d x. ये फॉर्म हो गई उस फंक्शन की डिफरेंशियल इक्वेशन। अब CBSE की 2022 की एग्जाम में कम चांसेस है कि इस टाइप का क्वेश्चन आए, क्योंकि ये जो सेक्शन है मैंने सुना है ये एलिमिनेट हो गया है, पर फिर भी हमें पता होना चाहिए। पता होगा कभी क्वेश्चन आ गया बाई चांस तो आप उसे सॉल्व कर पाएंगे, और आएगा भी तो सिंगल डेरिवेटिव में, एक पैरामीटर में। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम हम देखते हैं। ये जो प्रूफ वाले क्वेश्चन है ना, फंक्शन गिवन है, इसकी डिफरेंशियल इक्वेशन ये प्रूफ करना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आने के मैक्सिमम चांसेस है। तो हमें गिवन है y equals to under root of one plus x square और हमें प्रूफ करना है y dash equals to x y by one plus x square. तो प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों साइड जो फंक्शन है उसको स्क्वायर कर दें। स्क्वायर करने के बाद डिफ्रेंशिएट करें x के रिस्पेक्ट में तो हमें मिलेगा two y y dash equals to two x. Two और टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और y डैश को लिख सकते हैं हम x बाय y। अब यहां पर अगर हम y का मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दें तो हमें मिलेगा y dash equals to x by y square. Y square की वैल्यू यहां से इस इक्वेशन में पुट कर दें तो ये प्रूफ हो जाएगा y dash equals to x y by one plus x square. इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। तो फंक्शन गिवन है y equals to x sin x और हमें प्रूफ ये करना है x y dash equals to y plus x under root of x square minus y square. तो यहाँ दोनों ही साइड हम डिफ्रेंशिएट कर दें x के रिस्पेक्ट में तो हमें मिलेगा y dash equals to x sin x का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, sin x plus x cos x. Product rule लगाएंगे तो x sin x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो sin x plus x cos x हमें मिलेगा। और ये जो cos x है ना उसको हम लिख सकते हैं x और cos x हो जाएगा under root of one minus sine square x. अब जो प्रूफ करना है ना उसमें साइन और कॉस वाली कोई भी टर्म नहीं है, तो हमने यहाँ पर साइन में तो कन्वर्ट कर लिया। अब साइन की जो वैल्यू है वो क्वेश्चन में से उठाएँगे और यहाँ पर पुट कर देंगे y बाई एक्स, यहाँ पर पुट कर दिया और यहाँ पर भी पुट करेंगे तो one minus y square by x square होगा। एलसीएम वगैरह ले लें तो y by x plus x under root of क्या मिलेगा हमें x square minus y square by x square. नीचे वाला एक्स स्क्वायर बाहर निकाल दें तो y dash equals to y plus x under root of x square minus y square, इसको ऐसा लिख सकते हैं। और दोनों के डिनोमिनेटर में क्या टर्म आएगी, एक्स, एक्स को उधर लेफ्ट हैंड साइड में भेज दें तो x y dash equals to y plus x under root of x square minus y square. ये प्रूफ हो गया जो हमें प्रूफ करना था। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। तो गिवन है हमें x y equals to log y plus c और प्रूफ करना है y dash equals to y square upon one minus x y. तो ये जो क्वेश्चन है इसी को दोनों साइड x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा x y dash plus y equals to log y का डिफ्रेंशिएशन वन बाय वाई, और यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, हम y को इधर भेज दें, so x y y dash plus y square equals to one ये बचेगा, और x y y dash minus one equals to minus y square ये हम लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने गलती कर दी और आप भी ये गलती करने से बचे। जैसे जब log y का डिफ्रेंशिएट करा तो log y का डिफ्रेंशिएशन वन बाय वाई और y का डिफ्रेंशिएशन भी करना पड़ेगा हमें तो y डैश, क्योंकि यहाँ पर हम चेन रूल के हिसाब से x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने हैं, मतलब ये जो y डैश है ना ये किसके बराबर है, dy by D x के बराबर है। इस चीज का ध्यान देना है आपको। तो यहाँ तो ठीक है, log y का जब डिफ्रेंशिएशन करा तो यहाँ पर y डैश भी आएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो x y y dash plus y square equals to y dash. Y dash वाली टर्म हम एक साइड ले आए, so y square equals to y dash minus x y y dash, y dash common ले लें तो बचेगा one minus x y into y dash और y square by one minus x y equals to y dash. ये प्रूफ हो गया ये प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम में फंक्शन गिवन है y minus cos x equals to x और हमें ये प्रूफ करना है। अब ये क्वेश्चन जब भी आए ना, आप क्या करना है, एल एच एस से स्टार्ट करना, या पहले हम इसका डेरिवेटिव निकाल लें तो y डैश और cos x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मिलेगा माइनस साइन एक्स, तो y dash plus sine x equals to one, ये हमें यहाँ पर मिलेगा। अब देखिए एल एच एस से स्टार्ट करने का बोला है तो एल एच एस लिख लिया हम, तो y sin y प्लस, अब देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें से हम ऐसा लिख सकते हैं y equals to cos x plus x, ये हम लिख सकते हैं।
बच्चों क्वेश्चन में गलती हो गई देखने में, यहाँ पर कॉस वाई आएगा। तो क्वेश्चन है y minus cos y equals to x, ये y की जगह x लिख दिया था। अब देखिए इसको डिफ्रेंशिएट कर ले हम तो y डैश और माइनस कॉस, कॉस वाई को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस साइन वाई, y का डिफ्रेंशिएशन y डैश यहाँ पर लिख दिया और x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन मिलेगा। Y डैश यहाँ पर कॉमन ले लिया जाए तो अंदर बचेगा one plus sine y equals to one, तो y डैश को लिखा जा सकता है one by one plus sine y. अब जैसा मैंने आपको बताया था एल एच एस से स्टार्ट करेंगे और उससे पहले ये y की वैल्यू हम निकाल ले, y किसके बराबर होगा x प्लस कॉस वाई के, तो यहाँ पर x प्लस कॉस वाई लिखा हुआ है, एल एच एस स्टार्ट करेंगे हम तो, तो y sine y plus cos y plus x into y dash, y cos y plus x ये किसके बराबर है y के, वो हम पुट कर देते हैं, तो y sine y plus y यहाँ पर हमें मिलेगा y डैश। ठीक है, यहाँ से y भी कॉमन लिया जा सकता है अब, तो क्या बचेगा साइन y प्लस वन और y डैश की जो वैल्यू है वो हम यहाँ पर पुट कर देंगे। Y डैश की जो वैल्यू है वो है one by one plus sine y के बराबर, one by one plus sine y cancel हो जाएगा और मिल जाएगा हमें y। तो L H S R H S क्या हो गया, प्रूफ हो गया। ये एक अच्छा प्रॉब्लम है जो इस सेक्शन में फिट बैठता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने वाले प्रॉब्लम हो गए, अब थोड़े से डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने वाले प्रॉब्लम देखते हैं हम। अब मैक्सिमम जो चांस होगा डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व वाले क्वेश्चन में वो या तो वेरिएबल separable फॉर्म होगा या reducible to variable separable form या लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, इन तीनों में से ही कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो ये जो क्वेश्चन है ये वेरिएबल separable फॉर्म का, वेरिएबल separable फॉर्म मतलब अपन y वाला पूरा टर्म अलग कर सकते हैं और x वाला टर्म भी क्या कर सकते हैं पूरा अलग। तो इसको आगे सॉल्व करने के लिए हम ऐसा लिख दें, dx को लेफ्ट हैंड साइड डिनोमिनेटर से राइट हैंड साइड में भेज दिया, उसके बाद दोनों साइड क्या कर देंगे इंटीग्रेशन, dy को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा y। यहाँ पर, यहाँ पर इसे इंटीग्रेट करने के लिए x by x square plus one को इंटीग्रेट करने के लिए यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन का यूज करना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन को मान लिया t, दोनों ही साइड t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके हम dx की वैल्यू निकालेंगे, t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, तो यहाँ पर राइट हैंड साइड में dt बाय टी तो वन हो जाएगा, एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो मिलता है टू एक्स, और यहाँ पर t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें ना तो चेन रूल के हिसाब से two x d x by d t हो जाएगा, और x डी एक्स को लिखा जा सकता है डी टी बाई टू, तो वन बाई टू मैंने बाहर निकाल दिया, यहाँ पर आ गया डी टी और नीचे आ जाएगा t, d t by t से इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा लॉग टी।
और प्लस क्या कर देंगे, कांस्टेंट कर देंगे। एंड में जाके t की वैल्यू पुट कर देनी हमें। So y equals to one by two log of x square plus one plus c. अब ये जो c के टर्म्स में जो इक्वेशन आई है ना, इसको क्या बोलते हैं, general solution, general solution of differential equation. अगर यहाँ पर हमें कुछ वैल्यूज गिवन है, जैसे कि x इक्वल्स टू वन पे y की जो वैल्यू है वो है zero, x equals to one पे y की वैल्यू जो जीरो है, तो इस, इस इंफॉर्मेशन का यूज करके जो जो इक्वेशन बनेगी वो कहलाएगा पर्टिकुलर सॉल्यूशन, क्योंकि वो इस कंडीशन को यूज करके बनाई गई है। तो हम इसके लिए पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी निकाल देते हैं। तो y की वैल्यू जीरो पुट करी और x की वैल्यू वन, तो क्या मिलेगा, log of one plus one plus c. So zero equals to one by two log two plus c. तो यहाँ से c की वैल्यू हमें मिल गई, c किसके बराबर है, minus one by two log two के। कांस्टेंट की वैल्यू मिल गई, तो जो डिफरेंशियल इक्वेशन बनेगी वो हो जाएगी, सॉरी डिफरेंशियल इक्वेशन का जो इक्वेशन बनेगी वो हो जाएगी y equals to one by two log of x square plus one और c की value minus one by two log two. यहाँ से वन बाई टू कॉमन लेकर इधर भेज सकते हैं और लॉग की आइडेंटिटी लगा के इसको और फर्दर सॉल्व किया जा, जा सकता है। तो जो फाइनल आएगा वो मैं लिख रहा हूँ one by two log of sorry two y log of x square plus one by two, ये इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन होगा। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। सो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी variable separable फॉर्म का है। तो यहाँ पर हम x के पूरे एलिमेंट अलग कर सकते हैं, y के एलिमेंट अलग कर सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं dy equals to x square plus four x minus nine by x plus two और यहाँ पर आ जाएगा dx। सॉल्व करने के लिए दोनों साइड क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो dy को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा y, राइट हैंड साइड में यहाँ पर हमें इंटीग्रेशन करने के लिए देखिए यहाँ पर जब भी जो फंक्शन है उसमें न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर से ज़्यादा है तो आप क्या करो, उस ऊपर वाले फंक्शन को डिनोमिनेटर से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। ये सबसे आसान तरीका है। तो यहाँ पर x का इंटू करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाली टर्म बन जाएगी x square plus two x minus minus क्या बचेगा टू एक्स माइनस नाइन, और यहाँ टू का इंटू करें तो हमें मिलेगा two x plus four minus minus, तो कितना आएगा माइनस इलेवन, सॉरी रिमाइंडर बचेगा माइनस थर्टीन। अब ये जो लिखा हुआ है ना x square plus four x minus nine, ये किसके बराबर होगा, कोशंट इंटू divisor plus remainder. Dividend equals to quotient into divisor plus remainder. तो x plus two into x plus two कितना हो जाएगा, x प्लस टू का होल स्क्वायर और रिमाइंडर ऐड कर दें। तो इस इक्वेशन को अपन इस तरह से लिख सकते हैं। तो न्यूमरेटर वाली इक्वेशन लिख दें हम, x प्लस टू का whole square minus thirteen upon x plus two d x. यहाँ पर हम इसे बांट दें दो इंटीग्रेशन में, तो पहला इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, x प्लस टू का whole square upon x plus two, और दूसरा इंटीग्रेशन हो जाएगा थर्टीन मैंने बाहर निकाल दिया, क्या बचेगा one by x plus two d x. यहाँ पर एक x प्लस टू तो हो गया cancel, so y equals to integration of x plus two d x minus thirteen integration of one by x plus two d x. Integrate करेंगे तो x प्लस टू को इंटीग्रेट करा जाए तो x square by two plus two x ये हमें मिलेगा, और one by x plus two को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, log of x plus two plus c. ये हो गया इसका जनरलाइज सॉल्यूशन डिफरेंशियल इक्वेशन का। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। सो नेक्स्ट वाला प्रॉब्लम भी variable separable, variable separable का फॉर्म है। तो यहाँ हम सब कुछ y के टर्म्स में एक साइड पे और दूसरा x के टर्म्स में लिख सकते हैं। So y square sine y को द लेफ्ट हैंड साइड में लिया है और dx को राइट हैंड साइड में भेज दें और दोनों ही साइड इंटीग्रेशन करें। तो y स्क्वायर को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, y cube by three. Sine y को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, minus cos y equals to x plus c. तो ये हो गया इस सिंपल सी डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन। तो नेक्स्ट हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना है और ये दो मार्क्स में भी आ सकता है और तीन मार्क्स में भी आ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये भी जो है variable separable फॉर्म की डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो हम क्या करते हैं, dx वाली टर्म को लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं अभी इस क्वेश्चन में dx वाली इधर, और जो dy के साथ में लिखा उसको राइट हैंड साइड में भेज दें। अब चेक करते हैं क्या variable separable में कन्वर्ट हो रहा है। हाँ बिल्कुल हो रहा है। तो वन plus log x by x ये हम यहाँ पर लिख सकते हैं। X को यहाँ पर भेज दिया और ये जो वन प्लस वाई स्क्वायर है इसको dy के डिनोमिनेटर में भेज देंगे। ये हो गया variable separable फॉर्म में। सॉल्यूशन निकालने के लिए दोनों साइड क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर तो इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, टेन इनवर्स वाई और प्लस सी यह लिख देते हैं। अब यहाँ पर इस इंटीग्रेशन को निकालना है तो वन प्लस लॉग एक्स को क्या मान लेते हैं, टी। ये मानने पर one by x d x ये क्या हो जाएगा, डी टी के बराबर। तो यहाँ पर मिलेगा हमें integration of d t by t.
D t by t को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, log t equals to minus tan inverse y plus c. T की वैल्यू पुट कर दे जो कि वन प्लस लॉग एक्स के बराबर है, तो log of one plus log x equals to minus tan inverse y plus c. ये हो गया इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन। अरे बच्चों यहाँ पर गलती हो गई है, मिटा लो मिटा लो इसको मिटा लो, ये गल, गलत हो गया है। देखिए वन प्लस लॉग एक्स को टी पुट कराए ना तो यहाँ पर तो टी डी टी ए बनेगा। कभी कभी फ्लो में क्या गलती हो जाती है। टी को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, t square by two equals to minus tan inverse y plus c. T की वैल्यू पुट कर दे जो कि वन प्लस लॉग एक्स के बराबर है, तो वन प्लस लॉग एक्स इसका square upon two equals to minus tan inverse y plus c. ये हो गया इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो यहाँ हमें ये डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है और यहाँ पर कंडीशन भी गिवन है, मतलब हमें यहाँ पर पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है। y equals to zero, x equals to one पर जो y है उसकी वैल्यू जीरो है। अब पहले चेक कर लेते हैं कि ये वेरिएबल separable फॉर्म है या नहीं। वैसे तो ये वेरिएबल separable फॉर्म ही है, क्योंकि जब हम इसे इस तरह से लिखेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि dx वाली टर्म को एक साइड लिखा जा सकता है और dy वाली टर्म को दूसरी साइड लिखा जा सकता है। यहाँ पर भी गलती कर दी मैंने क्वेश्चन लिखने में, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा। तो वेरिएबल separable फॉर्म में हम इसे ले आए तो x by one plus x square d x equals to y by one plus y square d y. और क्या करते हैं, दोनों साइड टू का इंटू कर देते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और इंटीग्रेशन कर दें। तो यहाँ पर वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी पुट करें तो टू एक्स डी एक्स हो जाएगा डी टी, और यहाँ पर ये टू है ना, one plus y square equals to a put कर दें तो टू वाई डी वाई ये हो जाएगा डी ए के बराबर। तो हमें मिलेगा यहाँ पर डी टी बाई टी और यहाँ पर d a by a. Integrate करें तो यहाँ हमें मिलेगा log t equals to log a और यहाँ पर जो कांस्टेंट है उसको लिख देते हैं लॉग सी। तो log a equals to log T C ये यहाँ पर हो जाएगा। अब वैल्यूज पुट कर दे ए की और टी की, तो ए की वैल्यू है one plus y square, t की वैल्यू है one plus x square, तो log of one plus x square into c. तो एल एच एस और आर एच एस बराबर है, तो लॉग के अंदर वाली जो क्वांटिटीज है वो भी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। मतलब वन प्लस वाई स्क्वायर ये बराबर होना चाहिए c into one plus x square के। अब ये जो इनिशियल कंडीशन है वो यूज कर ले हम, y की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू वन, तो y की वैल्यू जीरो पुट करी तो यहाँ पर वन बचेगा, तो यहाँ पर आएगा टू, तो c की जो वैल्यू है वो हो जाएगी वन बाय टू के बराबर। तो जो फाइनल आंसर होगा two into one plus y square equals to one plus x square, ये आ गया है पर्टिकुलर सॉल्यूशन। और यहाँ आपको पूरे कर्व की अगर इक्वेशन निकालनी है, कर्व की इक्वेशन निकालनी है तो two plus two y square equals to one plus x square, two y square को लिख सकते हैं हम एक्स स्क्वायर माइनस वन, और y बराबर हो जाएगा plus minus one by two under root of x square minus one. तो दो फंक्शन मिलेंगे हमें यहाँ पर, एक जब प्लस साइन के साथ में और एक जब माइनस साइन के साथ में। ओके, तो ये जो प्रॉब्लम है दो नंबर में भी आ सकता है, तीन नंबर में भी आ सकता है। चलिए आगे देखते हैं हम इक्वेशन जो कि होमोजीनियस इक्वेशन के फॉर्म में रिड्यूस हो सकती है, मतलब वेरिएबल सॉरी होमोजीनियस में तो दो, दो मार्क्स का कभी क्वेश्चन आएगा नहीं। तो ऐसी डिफरेंशियल इक्वेशन जो रिड्यूस हो सके variable separable फॉर्म में, उनकी बात करते हैं हम। सो एक क्वेश्चन है d y by d x equals to sine of x plus y. अब ये हम नॉर्मल तरीके से अगर इसे variable separable फॉर्म में लाना चाहें तो नहीं आएगी, पर यहाँ पर अगर हम एक सब्स्टिट्यूशन यूज कर लें x y equals to v, तो ये variable separable फॉर्म में आ जाएगी। X y equals to v, और यहाँ पर हम इसे दोनों ही साइड x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें तो x का x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन होता है one, d y by d x का x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन डिफ्रेंशिएशन होगा d y by d x और v का d v by d x. तो यहाँ से हम d y by d x की वैल्यू निकालेंगे जो कि बराबर होगी d v by d x minus one के। ये हम यहाँ पर अब इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो ये जो इक्वेशन है ना वो variable separable फॉर्म में आ जाएगी। X प्लस वाई की जगह v पुट कर दिया, d y by d x की जगह d v by d x minus one. तो हम ऐसा लिख सकते हैं d v by d x equals to one plus sine v और d v by one plus sine v equals to d x. अब दोनों ही साइड क्या करना है, हमें इंटीग्रेशन करना है। तो यहाँ पर तो इंटीग्रेशन हो जाएगा x डी एक्स का, और यहाँ, यहाँ हमें थोड़ा सा दिमाग का यूज करना है। तो वन प्लस साइन एक्स है तो हम क्या करेंगे, वन माइनस साइन एक्स का साइन we है, sine v one plus sine v है तो वन माइनस साइन we का मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे। तो न्यूमरेटर में मिलेगा one minus sine v, denominator में क्या हो जाएगा one plus sine v into one minus sine v, one minus sine square v, one minus sine square v को क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर we. अब इसे हम सेपरेट कर दें तो यहाँ पर बचेगा one by cos square v minus sine v by cos square v d v equals to x plus c. One by cos square v क्या लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर we, और sine v by cos square v इसको लिख सकते हैं sec v tan v d v equals to x plus c. Sec square v को इंटीग्रेट करते तो क्या मिलता है tan v, sec v tan v को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा sec v equals to x plus c, और एंड में जाके जो v की वैल्यू है वो हमें पुट कर देनी है जो कि x प्लस we के बराबर है। तो v की वैल्यू x प्लस वाई के बराबर है, गलती से मैंने x प्लस we बोल दिया, तो वो हम पुट कर देंगे v की वैल्यू x प्लस वाई, तो tan of x plus y minus sec of x plus y equals to x plus c. ये हो गया इस डिफरेंशियल इक्वेशन का आंसर। ये variable separable फॉर्म में नहीं थी, पर फिर भी इसको रिड्यूस करके variable separable फॉर्म में लाया जा सकता है। चलिए अब लास्ट एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन कर लेते हैं। तो उससे लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पे बेस्ड टू मार्क्स का जो क्वेश्चन आएगा वो भी आप कर पाएंगे। तो ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पे बेस्ड सबसे सिंपलेस्ट प्रॉब्लम है और दो मार्क्स की कैटेगरी में इस टाइप के सिंपल प्रॉब्लम ही आएंगे। अब लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन थोड़ा सा समझ ले तो इस फॉर्म की इक्वेशन जो रहती है उसे बोलते हैं linear differential equation. D y by d x plus p एक एक्स का फंक्शन है, इसके साथ में वाई, केवल वाई होना चाहिए, इक्वल्स टू क्यू, क्यू भी क्या होना चाहिए, एक्स का फंक्शन। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं वाई के साथ में एक फंक्शन है और यहाँ पर भी एक एक्स का फंक्शन है। तो p की जो वैल्यू है वो बराबर है माइनस वन बाई एक्स के, q की जो वैल्यू है वो बराबर है टू एक्स स्क्वायर के। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना पड़ता है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, इंटीग्रेशन ई की power integration of p d x.
तो p की जो वैल्यू है माइनस वन बाई एक्स के बराबर है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लिया जाए, e की power integration of minus one by x d x, one by x को इंटीग्रेट करेंगे तो मिलेगा लॉग x। ये जो माइनस, माइनस लॉग एक्स है, इसमें जो माइनस वन है वो हम लॉग की प्रॉपर्टी यूज करके इससे ऐसा लिख सकते हैं लॉग ऑफ एक्स की पावर माइनस वन, और ये जो वैल्यू है वो बराबर हो जाएगी x की पावर माइनस वन के, मतलब वन बाय एक्स के। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकल गया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकल गया तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं, वो क्या होता है y into integrating factor equals to integration of integrating factor into q d x. इसको इंटीग्रेट करना है तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर कितना है वन बाय एक्स, वो यहाँ पर लिख दें। अब यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू लिख दें वन बाय एक्स, q की वैल्यू कितनी है टू एक्स स्क्वायर, वो यहाँ पर लिख दें। और इसे अब क्या करना है हमें इंटीग्रेशन, तो ये x और ये x कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा y by x equals to integration of two x d x. अब x को इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा x square by two plus c, ये टू से टू कैंसिल हो गया, इक्वेशन क्या आ गई y equals to x cube plus c x. ये आ गया इस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन। तो ये पूरा सेशन आपके लिए Completely हो गया जिसमें डिफरेंशियल इक्वेशन के हर उस प्रॉब्लम को टच करने की कोशिश करी है मैंने जो कि दो मार्क्स की कैटेगरी में आ सकता है, ठीक है। और दो मार्क्स के जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में आपको दस मिनट भी नहीं लगेंगे पूरा सॉल्व करने में, और बारह मार्क्स आप स्कोर कर सकते हो। सोचो चालीस में से बारह मार्क्स दस मिनट में आ गए। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. Video पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.